अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my channel easy silai kattai. आज मैं आपके लिए dori piping lagane ka बहुत इजी method लेकर आई हूँ। चल फ्रेंड्स, ये देखें, ये मैंने ये जो dori piping है ये मार्केट से आपको इजीली दस या पंद्रह रुपये गज़ के हिसाब से मिल जाती है। और ये मैंने यही dori piping ली है और इस शर्ट पे अटैच की है। मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड्स, ये देखें, ये मैंने इसके फ्रंट साइड पे भी लगाई है और बैक साइड पे भी। मैंने ये इसका जो है मैंने दामन और चाकू दोनों पे लगाई है ये वाली piping. और लगाने के बाद मैंने इसे सुई की मदद से तुरपाई की है। चलें फ्रेंड्स, आज मैं आपको इसे piping lagane ka बहुत इजी सा method आपके साथ शेयर करूंगी, जो एक जिसे बिगनर्स कह सकते हैं वो भी लगा सकता है। उसके लिए मैंने क्या किया है, मैंने सिंगल पैर इस्तेमाल किया है। पैर आपको मार्केट से इजीली ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मिल जाता है। तो ये पैर रख लेने से आप इजीली जो है अपनी piping लगा सकते हैं। उसके लिए मैंने इस स्क्रू होल्डर की मदद से, स्क्रू ड्राइवर की मदद से मैंने अपने नॉट को ढीला किया और उसका जो डबल पैर था वो उतार लिया है और उसकी जगह मैंने सिंगल पैर को लगा दिया। और अब मैं नॉट को टाइट कर लूँगी। इस तरह नॉट टाइट करने के बाद मैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से एक बार इसे टाइट करूँगी ताकि ये उतरे ना। हमारा पैर हो गया है रेडी। अब हमने piping के कलर का मैंने धागा डाला है। मेरी शर्ट का कलर जो ग्रे है और उसके ऊपर जो मैं magzi या piping लगा रही हूँ उसका कलर मैरून है। अब मैंने अपनी शर्ट को जो है सीधी साइड से रखना है और जहाँ पर मेरा चाकू का निशान है, कट है, मैंने बस स्टिचिंग मार्जिन ही रखा है, वहाँ पर मैं अपनी piping को उल्टी तरफ से रखूँगी। piping उल्टी तरफ से रखने के बाद मैं इसकी piping के साथ साथ बहुत इजीली सिलाई लगाती जाऊँगी। आप देख रहे हैं ये बहुत इजी इजी हम सिलाई लगती जा रही है। बात शेयर करती जाऊँ, अगर आपने अपनी kameez की जो चौड़ाई है वो ज़्यादा रखी हुई है तो एक बार piping lagane से पहले आप उसे ज़रूर पैमाइश कर लें और जितनी आपको चाहिए वहाँ तक, अगर आप बिगनर हैं तो आप स्केल की मदद से उस पर निशान भी लगा सकते हैं। निशान लगाने के बाद आप उसके ऊपर ऊपर piping कर सकते हैं। अगर आपको निशान लगाना इजी नहीं लगता तो आपको चाहिए कि आप वहाँ से अपनी kameez की चौड़ाई और जहाँ तक आपने चाकूओं की फ़िटिंग रखी है उनको पकड़कर इस्त्री की मदद से उधर करीज बिठा लें। मैं तो सिंपल method यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह करते हुए आपने अपनी जो स्टिच है वो लगा लेनी है।
जब आप कॉर्नर पे पहुंचेंगे, मतलब जहाँ पर आपका Chaak ख़त्म हो रहा है और दामन स्टार्ट हो रहा है, तो आपने इसको पैर को ऊपर उठा के इसे इस तरह से टर्न कर लेना है ताकि आपका कॉर्नर सही बन जाए। फ्रेंड्स, आप लोग हैरान तो हो रहे होंगे कि मेरे जो दामन है उसकी तरफ कोई कपड़ा ही नहीं है, तो उसके लिए मैं आपको इसकी एक स्क्रीनशॉट दिखाती हूँ जो आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा कि इसके ऊपर पैच वर्क हुआ हुआ था और ये पूरा कवर था, इसमें कोई लेस कपड़ा नहीं था। तो मैंने जो है बस वैसे ही डेकोरेशन के लिए इसके ऊपर इधर भी magzi लगा दिया, वरना ये ऑल ओवर कवर किया हुआ था दामन वाली साइड से। फ्रेंड्स, हमारे एक दामन और एक Chaak पे हमारे लग चुकी है। अब एक Chaak हमारा बचा है तो हम उसके लिए भी इसी तरह टर्न करेंगे जैसे पहले हमने अपने पैर को ऊपर उठाकर और इसे magzi को इस तरह टर्न किया था। और मैं आपको बार बार कह रही हूँ अपनी kameez की चौड़ाई का ख्याल रखना है। इस तरह करते हुए हम अपनी piping जो है उसे कंप्लीट कर लेंगे। मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप लोग अभी तक मेरे channel पे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हमारी जो piping है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है। टाइम की बचत के पेश नज़र मैं आप लोगों को शर्ट की एक तरफ ही लगा कर दिखा रही हूँ और फिर मैं आपको इसकी फ़ोल्डिंग का method बताऊंगी कि मैंने इसे किस तरह फ़ोल्ड किया है, और आप लोग चाहें तो आप भी इसे इस तरह फ़ोल्ड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये देखें, ये हमारे लास्ट वाली, हम यहाँ से थोड़ा सा Chaak से ऊपर तक ले जाते हैं इसे ताकि ये हम इजीली बाद में इसे कवर कर सकें, वरना फिर इसके धागे वगैरह निकलने का डर होता है। इसकी तुरपाई कुछ इस तरह से की है कि मैंने इसको थोड़ा थोड़ा फ़ोल्ड करती गई हूँ piping को, और सुई की मदद से, सुई में मैंने मैचिंग ग्रे कलर का धागा यूज़ किया है और मैचिंग की मदद से मैं इसे साथ साथ इस तरह से, जिस तरह आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है वीडियो में, इस तरह छोटे छोटे स्टिचेस लेते गई हूँ जैसे हम लोग शर्ट की तुरपाई करते हैं। इस स्टाइल से मैंने इसे piping को फोल्ड कर लिया और स्टिचेस लगा लिए हैं। मैंने वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग नहीं किया। वीडियो को शॉर्ट करने के चक्कर में मैंने ये जो तुरपाई है आपको इसके स्लीव पे करके दिखाई है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि हमने इसको किस तरह से फ़ोल्ड करना है, किस तरह हमने इसकी तुरपाई करनी है। अभी मैं आपको इसकी कंप्लीट।